हम machine learning use करते हुए एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट कार बनाना सीख रहे हैं, जिसको कि जब हम वॉइस बेस्ड commands देंगे तो ये कार इन वॉइस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेगी।
Forward. Stop. Reverse. Stop. Left.
इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में हमने देखा कि हम कैसे गूगल की फ्री Teachable Machine को यूज़ करते हुए audio based machine learning model तैयार करते हैं। और जब हमारा मॉडल तैयार हो जाता है तो हम मॉडल को क्लाउड में अपलोड करते हैं और हमारे को ये एक यूनिक यूआरएल मिल जाता है। इस वीडियो में हम नेक्स्ट स्टेप्स को समझते हैं। हम Scratch के एक स्पेशल वर्जन में प्रोग्राम लिखेंगे जहां हम इस मॉडल को कॉल करेंगे और स्पेसिफिक फिर हम commands देंगे और फिर जो हमारी microbit बेस्ड कार है, हम अपने इस प्रोग्राम को ब्लूटूथ से इस कार से कनेक्ट करेंगे और जब हम अपने पीसी में ये commands देंगे forward, reverse, left, right and stop, तो ये जो हमारी microbit बेस्ड कार है वो इन वॉइस ऑपरेटेड commands को फॉलो करेगी। अब जब हमारा गूगल Teachable Machine का ऑडियो मॉडल तैयार हो गया है तो नेक्स्ट स्टेप पर हमारे को इसको Scratch में यूज़ करना है। पर हम क्योंकि Scratch में इसको microbit के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो जो डिफ़ॉल्ट Scratch वर्जन 3 है उसमें जो microbit का एक्सटेंशन है उसमें हमारे को सारी पिन्स नहीं मिलती हैं, इसलिए हम एक स्पेशल Scratch का एक वर्जन यहाँ यूज़ करेंगे। तो ये जो स्पेशल वर्जन है ये stretch three dot GitHub dot I O इस यू आर एल पे आपको मिलेगा। ये जो Scratch का स्पेशल वर्जन है ये एग्जैक्टली Scratch की तरह है, पर फ़र्क क्या है कि इसमें जो एक्सटेंशंस हैं उसमें हमारे को वो एक्सटेंशन मिल जाते हैं जो हम यहाँ यूज़ करना चाहते हैं। तो एक एक्सटेंशन है ये Teachable Machine का एक्सटेंशन और दूसरा है microbit मोर का एक्सटेंशन। तो मैं इन दोनों को लोड कर रहा हूँ। तो मैं पहले Teachable Machine का एक्सटेंशन लोड कर रहा हूँ। तो जब हमने ये Teachable Machine का एक्सटेंशन लोड किया तो हमारे को ये एडिशनल commands जो हैं वो मिल गई हैं। और नेक्स्ट हम यहाँ पर microbit मोर का एक्सटेंशन भी जो है इसको ऐड कर रहे हैं। ये अब कह रहा है कि हमारे को microbit को इससे लिंक करना है, इसको हम बाद में देखेंगे, अभी मैं इसको बंद कर रहा हूँ। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब हमने microbit मोर का एक्सटेंशन ऐड किया है तो हमारे को ये सारी commands जो हैं वो भी मिल रही हैं। और यही जो commands हैं ये वीडियो ट्यूटोरियल बनाते वक्त जो Scratch 3 का वर्जन है उसमें ये नहीं मिलता है, इसीलिए मैं ये Scratch का स्पेशल वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर हमारे को सारी पिन्स का कंट्रोल मिल जाएगा और इन पिन्स की हमें ज़रूरत है to make a microbit based car. Teachable Machine में हम साउंड का मॉडल यूज़ करना चाहते हैं, तो मैं ये कमांड ड्रैग आउट कर रहा हूँ कि साउंड क्लासिफिकेशन मॉडल, और यहाँ पर जो हमने अभी मॉडल हमारे को यूआरएल मिला था।
ये वाला यूआरएल इसको मैं कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। तो हम कह रहे हैं कि जब हम ग्रीन फ्लैग प्रेस करेंगे तो सबसे पहले ये जो हमने मॉडल क्रिएट किया था इसको कॉल करना। उसके बाद हम यहाँ कमांड देना चाहते हैं कि जब हम ये मॉडल यूज़ करेंगे तो जो हमने लेबल्स बनाए थे, हम स्पेसिफिकली जब भी कोई particular label forward, reverse, stop, left या राइट का लेबल मिलेगा हमारे को, तो हम फिर क्या करना चाहते हैं। तो जैसा आप अभी देख रहे हो कि मैंने जब ये अभी पुल आउट किया है और मैं व्हेन रिसीव्ड साउंड लेबल कह रहा हूँ तो मुझे यहाँ केवल एनी मिल रहा है। पर जब मैं इसको क्लिक करता हूँ, ग्रीन फ्लैग को क्लिक कर रहा हूँ मैं, तो ग्रीन फ्लैग प्रेस करने के बाद जब मैं एनी का ड्रॉप डाउन बटन दबाता हूँ तो जो हम हमारे जो लेबल्स थे वो हमारे को अब यहाँ मिल गए हैं, background noise, forward, left, reverse, right, stop. तो अब हम इनको यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि जब हम हमारे को वॉइस कमांड मिलेगी फॉरवर्ड, तो हम microbit में जो हमारी मोटर्स हैं उनको हम कहना चाहते हैं कि वो फॉरवर्ड मूव करें। तो इसके लिए मैं microbit में जा रहा हूँ और यहाँ से मैं ये सेट पिन की कमांड ला रहा हूँ। तो ये एग्जैक्टली जैसा हम मेक कोड में करते हैं कि हम जो हमारी मोटर है हम उसको यूजिंग मोटर ड्राइवर बोर्ड हम किसी पर्टिकुलर पिन्स से कनेक्ट करेंगे और उन पिन्स को हाई लो करते हुए हम मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं पता कि ये microbit में पिन्स कैसे हाई लो होती हैं और उनसे हम कैसे मोटर को कंट्रोल करते हैं, तो इसके लिए आप मेरे और ट्यूटोरियल्स देख सकते हो। तो मैं यहाँ से ये कमांड ला रहा हूँ सेट पिन ज़ीरो और मैं एनालॉग commands यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं अपने मोटर की स्पीड भी कंट्रोल कर पाऊँ। अगर मैं ये set pin digital particular pin जो है उनको मैं हाई या लो करूँगा तो मैं मोटर की स्पीड कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैं एनालॉग की कमांड ला रहा हूँ और यहाँ पर मैं अपनी मोटर्स को कनेक्ट करूँगा पिन एट, इसी को डुप्लीकेट करके पिन ट्वेल्व, पिन एट और पिन ट्वेल्व में एक मोटर कनेक्ट होगी और पिन फिफ्टीन और पिन सिक्सटीन में दूसरी जो मोटर है वो कनेक्ट होगी। तो अकॉर्डिंगली मैं यहाँ कह रहा हूँ कि जब इस मॉडल को फॉरवर्ड नाम की लेबल मिलेगा तो हम कह रहे हैं कि पिन एट को हंड्रेड परसेंट हाई कर देना और पिन फिफ्टीन को हंड्रेड परसेंट हाई कर देना। तो इस तरीके से जो हमारी दोनों मोटर्स हैं ये फॉरवर्ड रन करेंगी। और इसी को मैं डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा हूँ कि जब रिवर्स लेबल रिसीव होगा तो हम इसका उल्टा करना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि ये मोटर ज़ीरो हो, ये हंड्रेड परसेंट हो, ये ज़ीरो हो, ये हंड्रेड परसेंट हो। अगर आप रिवर्स करते वक्त चाहते हो कि गाड़ी थोड़ी स्लोअर रिवर्स हो तो हम यहाँ पे इसकी परसेंटेज बदल सकते हैं। तो अगर मैं इसको एट्टी परसेंट कर दूँगा तो ये रिवर्स जो है ये थोड़ी स्लोली होगी।
इसके बाद फिर से मैं इसको डुप्लीकेट करके अब मैं यहाँ कह रहा हूँ कि अगर लेबल जो है वो स्टॉप है, तब हम सारी मोटर्स रोकना चाहते हैं। तो मैं हर मोटर में कह रहा हूँ कि किसी में भी, किसी भी मोटर में कोई भी वोल्टेज सप्लाई मत करना, ज़ीरो परसेंट उसमें वोल्टेज सप्लाई है। फिर हमारे को दो और चाहिए लेफ़्ट और राइट के लिए, तो मैं यहाँ लेफ़्ट के लिए कह रहा हूँ कि हमारी एक पर्टिकुलर मोटर मोटर को हम हंड्रेड परसेंट ऑन रखेंगे, तो एक मोटर चलेगी, दूसरी नहीं चलेगी, तो हमारी गाड़ी जो है वो एक डायरेक्शन में मुड़ जाएगी। और जब हम टेस्ट करेंगे, अगर हमें ये लेफ़्ट की कमांड में राइट मुड़ रही होगी तो हम इसको चेंज कर सकते हैं, हम इस लेबल को राइट कर सकते हैं। और इसी को डुप्लीकेट करके फाइनल मैं बना रहा हूँ, जो हमारा लेबल था राइट, तो इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि दूसरी जो मोटर है उसको हंड्रेड परसेंट हम वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं। तो लेफ़्ट और राइट में एक मोटर्स काम करेंगी, दूसरी काम नहीं करेगी। और इस तरीके से हम कंट्रोल कर सकते हैं कि कैसे हमारी कार जो है वो लेफ़्ट या राइट मुड़े। और जैसा आप देख सकते हो, जो भी मैं बोल रहा हूँ उसके हिसाब से ये ऑलरेडी रिकग्नाइज़ कर रहा है कमांड्स को। और जैसा हमने देखा था, ये रैंडमली, जबकि मैं अभी हिंदी में बात कर रहा हूँ, फिर भी इसको कुछ कुछ जो साउंड्स को ये इंटरप्रेट कर रहा है फॉरवर्ड रिवर्स इस तरीके से। पर अगर मैं स्पेसिफिक कमांड्स दूंगा तो आप देखना वो पर्टिकुलर कमांड जो है वो येलो से हाईलाइट हो जाएगी। Forward, reverse, stop, left, right. तो ये अभी हमारा जो टी एम गूगल का Teachable Machine का मॉडल हमने बनाया है और जिसको हम यहाँ कॉल कर रहे हैं वो ठीक काम कर रहा है। तो लास्ट स्टेप पर हम अपनी microbit बेस्ड कार जो है वो बनाते हैं और फिर हम इस प्रोग्राम के थ्रू ब्लूटूथ से अपने microbit को कनेक्ट करेंगे और अपनी कार को ऑपरेट करेंगे। तो इस microbit कार की ये असेंबली है। यहाँ पर मेरे पास एक microbit है जिसको कि मैंने एक ब्रेकआउट बोर्ड में लगाया है ताकि मुझे पिन्स की एक्सेस मिल जाए। और मैं यहाँ पर ये मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। ये एक बहुत सस्ता बोर्ड है L two nine eight N. इसको हम कैसे यूज़ करते हैं अगर आपको ये नहीं पता तो आप कमेंट्स में पूछ लेना, मैं एक और वीडियो ट्यूटोरियल बना दूंगा। तो इस L two nine eight N में हमारे पास यहाँ मोटर वन और यहाँ मोटर टू, ये दो आउटपुट्स हैं जो कि हमने अपनी दो गियर्ड मोटर्स से अटैच करी हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर मोटर बोर्ड को पावर सप्लाई कर रहे हैं इस पावर पैक से, सिक्स वोल्ट्स के पावर पैक से। तो यहाँ पर ये पावर सप्लाई है और यहाँ से ये जो आ, हमारी मोटर मोटर्स को हम microbit की पिन्स से ऐड कर रहे हैं। तो जो मैंने पिन्स बताई थी एट ट्वेल्व फिफ्टीन सिक्सटीन, वो हमारी दो जो यहाँ पर आ, दो एक मोटर से अटैच जो दो वायर्स हैं वो हमारे पिन नंबर एट और ट्वेल्व microbit पे जा रहे हैं और जो दो दूसरी मोटर के वायर्स हैं वो हमारे यहाँ 15 और 16 इन दो पिन्स पे जा रहे हैं। तो इस तरीके से हमारी ये microbit की असेंबली है। हमारे को यहाँ मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ करना इसेंशियल है क्योंकि ये जो दो गियर्ड मोटर्स हैं ये बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ करती हैं और microbit इतना करंट सप्लाई नहीं कर सकता है। तो नेक्स्ट स्टेप पर जो हम Scratch का स्पेशल वर्जन यूज़ कर रहे हैं, हम उसको इस microbit से कनेक्ट करते हैं यूजिंग ब्लूटूथ। हम ये Scratch के special version stretch three dot GitHub dot I O को अपने microbit से कनेक्ट करना चाहते हैं। तो ये कनेक्ट करने के लिए ये जो पर्टिकुलर एक्सटेंशन है microbit मोर, इसको microbit में चलाने के लिए सबसे पहले आपको ये जो microbit programme है इसको डाउनलोड करके, तो जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको एक हेक्स फाइल मिल जाएगी। फिर आपको इस हेक्स फाइल को अपने microbit में ट्रांसफ़र करना है। तो जब ये microbit में कॉपी हो रही है, आप ये फ्लैशिंग एलईडी से देख सकते हो कि फ़ाइल जो है वो कॉपी हो रही है। तो कॉपी होने के बाद आपको ये कमांड मिलेगी कि आपको अपने microbit को टिल्ट करना है to fill all the LEDs. ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जब आप, आप अपने microbit में कंपास यूज़ करना चाहते हो तो आपको करना पड़ता है। तो आपको ये अपने microbit को हर तरफ टिल्ट करना है जब तक कि आपकी ये सारी 25 एलईडीज़ जो हैं वो लाइट अप नहीं हो जाती हैं। जब ये लाइट अप हो जाएंगी तब आपको ये स्माइली फेस मिलेगा और जो भी आपके microbit का नाम है वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो अब ये जो microbit है इसमें हमने जो ये रिक्वायर्ड हेक्स फाइल थी इसको डाल दिया है। नेक्स्ट स्टेप पर आपको Scratch लिंक चाहिए। बेस्ड ऑन आपका ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, आप Scratch लिंक फॉर विंडोज़ उसमें इंस्टॉल करोगे और जब आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लोगे तो आपको Scratch लिंक को जो फाइल है उसको चलाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे को ये चाहिए अपने microbit को ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के लिए। तो जब आप ये स्टेप्स पूरे कर लो, यानी कि आप ये वाली हेक्स फाइल को डाउनलोड करके अपने microbit में ट्रांसफ़र कर लो और Scratch लिंक की फ़ाइल को डाउनलोड करके इंस्टॉल करके उसको चला लो, फिर microbit मोर में जाके यहाँ ये जो ऑरेंज कलर का एक्सक्लेमेशन मार्क है इसे क्लिक करोगे तो ये जो आपका डिवाइस है ये रिकग्नाइज़ हो जाएगा। तो हमने देखा था कि जो हम मेरा microbit है उसका नाम है टी आई वी आई वी, तो ये पर्टिकुलर microbit रिकग्नाइज़ हो रहा है और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि इसको मेरे लैपटॉप से पेयर कर दो।
तो अब ये पेयर हो गया है, मुझे यहाँ कनेक्टेड का ये मैसेज मिल गया है। तो अब मैं वापस एडिटर में जा रहा हूँ। तो अब ये जो हमारा जो एक्सक्लेमेशन साइन था वो अब हमारे को यहाँ पर ये ग्रीन टिक मिल गया है, यानी कि हमारा microbit अब मेरे लैपटॉप से ब्लूटूथ से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर हम ये जो हमने प्रोग्राम लिखा है, हम इस प्रोग्राम को अपने microbit या कहीं ट्रांसफ़र नहीं कर रहे हैं, हम विया ब्लूटूथ इसको ऑपरेट करेंगे। तो अब जब मेरा microbit मेरे लैपटॉप से ब्लूटूथ से कनेक्टेड है और बाकी जो मेरे कनेक्शंस थे मोटर ड्राइवर बोर्ड वगैरह से ये सब काम कर रहे हैं, तब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं मोटर ड्राइवर बोर्ड ऑन कर रहा हूँ, हमारे पास ये एलईडी इंडिकेशन आ गई है और ये ऑलरेडी चलने लगा है। तो अब आप देख सकते हो, forward, stop, reverse, stop, right, stop, left, stop, forward, forward, stop. तो हमारी ये AI machine learning based car जो है ये तैयार हो गई है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम्स हैं कि ये लेफ़्ट या राइट ठीक नहीं मुड़ रही है या फिर फॉरवर्ड रिवर्स ठीक नहीं जा रही है, तो आपने जो Scratch में जो पिन 8, 12, 15 एंड 16 को डिफ़ाइन किया था उसको आपको थोड़ा सा रीडिफाइन करना पड़ेगा ताकि commands जो मोटर है वो एग्जैक्टली वैसे ऑपरेट करें जैसी कि उन्हें कमांड मिल रही हैं। इवन अगर आपके पास ये सारा इक्विपमेंट नहीं है तब भी आप अपने लैपटॉप या पीसी को यूज़ करते हुए इंटरनेट से कनेक्ट कर कर गूगल Teachable Machine में ये तीन तरीके के machine learning के प्रोजेक्ट्स बना सकते हो, इमेज बेस्ड, ऑडियो बेस्ड और पोज बेस्ड।
Forward. Stop. Reverse. Stop. Left. Stop.
ये सब फ्री है और ये बनाना अच्छा है क्योंकि आपको इससे काफ़ी समझ में आएगी कि एक machine learning based artificially intelligent machines जो हैं वो कैसे काम करती हैं।
Right. Stop. Forward. Stop.
I hope आपको ये वीडियो पसंद आया।
Reverse. Stop.